Hello everyone, welcome back to Medicolozy Nursing Services. आप सभी साथियों का आपके अपने YouTube channel Medicolozy Nursing Services में फिर से स्वागत है। सो फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी नर्सिंग ऑफिसर्स को पता है कि आप सभी लोगों का एमपी में सीएचओ का एग्ज़ाम नियर ही है। जैसा कि एक प्रोबेबली आइडिया लगा जा सकता है कि जो आपका एग्ज़ाम है दिसंबर के लास्ट एंड में या जनवरी के अपकमिंग या फर्स्ट वीक में ही हो सकता है। तो उसी को देखते हुए हम आपके लिए क्लास कंटिन्यू करवा रहे हैं और आज का जो क्लास रहने वाला है वो आपका प्रीवियसली ईयर के क्वेश्चन पेपर के रिगार्डिंग क्लास रहने वाला है, जिसमें आप सभी लोगों को ये एक आइडिया लग जाएगा कि हाँ लेवल ऑफ the MCQ क्या रहता है और किस प्रकार के एमसीक्यू किस टॉपिक से पूछे जाते हैं। मैं पूरा डिटेल में बताने वाला हूँ, साथ ही मैं एडिशनल पैरामीटर्स भी बताऊँगा जिससे आपको एग्जाम में काफ़ी हेल्प मिलेगा एमसीक्यू को सॉल्व करने में। ठीक है, तो इससे पहले मैंने 2022 का ये क्वेश्चन पेपर मैं करवा रहा हूँ और इससे पहले आपके लिए पाँच क्लासेस मैंने कंडक्ट करवा दी है। यदि आप पहली बार हमारे चैनल पे आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और जो उतना भी क्लासेस मैंने अभी तक करवाया है वो क्लासेस भी आप यूट्यूब पे जाइएगा और देख लीजिएगा। यदि आप एक सीएचओ का एग्ज़ाम देने वाले हो और आपको सीएचओ बनना है तो हमारा क्लासेस देखना आप सभी लोगों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि यहाँ पे आपको सारी चीज़ें बिल्कुल फैक्ट के तौर पर बताई जाती है कि कैसे एग्ज़ाम को सोल्व करना है, ठीक है, एमसीक्यू को कैसे अटेंड करना है, सारी चीज़ें बताई जाती है। ठीक है, तो पिछली क्लास में जब मैंने आपको ये क्वेश्चन पेपर डील करवाया था तो 50 क्वेश्चन के अराउंड मैंने आप सभी स्टूडेंट्स के साथ में क्या करवाया था बता दिया था। ठीक है, आज 51 से हम स्टार्ट करेंगे। ठीक है, <coughs> किसी को ये वाले क्वेश्चन पेपर चाहिए तो वो Medicolozy Nursing Services के व्हाट्सअप ग्रुप पे हमसे क्वेश्चन पेपर ले सकता है। ठीक है, तो मैसेज करना है और क्वेश्चन पेपर आप सभी लोगों को मिल जाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पे देखते हैं first question, what is the most common cause of death due to measles. ठीक है, तो पिछली क्लास में मैंने मीजल्स के रिगार्डिंग आपको चीज़ें बहुत अच्छे से बता दी थी। ठीक है, यदि अभी आपने नहीं देखा है तो ज़रूर देखिएगा। ठीक है, तो यहाँ पे पूछा है कि मीजल्स में मोस्ट कॉमन डेथ किसके कारण होती है। ठीक है, तो pneumonia, secondary bacterial infection, measles encephalitis और या ओटाइटिस मीडिया। ठीक है, तो बिल्कुल है यहाँ पे न्यूमोनिया। ठीक है, जो न्यूमोनिया है <coughs> जिसमें क्या होता है, लंग्स का क्या होता है, इन्फ्लामेशन वगैरह हो जाता है, जिससे ऑब्स्ट्रक्शन वगैरह हो जाता है। ठीक है, तो इस वजह से क्या है कि ये एक मोस्ट कॉमन डेथ है ड्यू टू मीजल्स की वजह से। ठीक है, सेकेंडरी बैक्टीरियल इन्फेक्शन नहीं होता है। ठीक है, मीजल्स एंसेफेलाइटिस भी इसके मोस्ट कॉमन नहीं है। ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि एमसीक्यू में आपसे पूछ क्या रहा है। ठीक है, एमसीक्यू का की पॉइंट समझिए, what is the most common cause of death due to measles. ठीक है, मोस्ट कॉमन भी है, है ना, याद रखना है। ठीक है, मोस्ट कॉमन। ठीक है, ऐसे तो होता है बट मोस्ट कॉमन पूछे तो फिर आपको एक पर्टिकुलर आंसर की तरफ अग्रसर होना है। ठीक है, चलिए, what kind of the sample can be used to isolate polio virus, ठीक है। तो 52 नंबर के क्वेश्चन क्या बोल रहा है, what kind of a sample can be used to isolate polio virus, ठीक है, stool, throat, C S F, blood, ठीक है। तो यदि आपको sample can be use to isolate polio virus, ठीक है, पोलियो वायरस को आइसोलेट करना है तो किस प्रकार का सैंपल आप लोगे, ठीक है। स्टूल से, तो स्टूल से हम पोलियो वायरस के <coughs> सैंपल को आइसोलेट नहीं कर सकते स्टूडेंट से, थ्रोट से नहीं कर सकते, सी एस एफ से नहीं कर सकते, ब्लड, हाँ ब्लड से हम यदि स्टूल लेंगे तो उसको हम क्या कर सकते हैं, आइसोलेट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर जाता है कि यदि आपको क्या है कि आइसोलेट करना है पोलियो वायरस के, के लिए सैंपल के लिए, तो आपको ब्लड स्टूल के लिए देखना पड़ेगा, ठीक है। ये क्योंकि आप सभी लोगों को पता है कि जो स्टूल होता है, ठीक है, जो हमारा स्टूल होता है उसमें पोलियो वायरस होता है, जो पोलियो वायरस होता है और वो क्या होता है, वो फीको ओरल रूट की वजह से होता है, ठीक है। किसकी वजह से कोज होता है, फीको ओरल रूट की वजह से होता है, ठीक है। यदि आप <coughs> थ्रोट से लेंगे तो थ्रोट से आपका एक्यूरेट आंसर नहीं मिलेगा। सी एस एफ होता है जो कि सेरिब्रो स्पाइनल फ्लूइड होता है, इसका तो यहाँ से कोई भी रिलेशन या कहीं से कहाँ तक नहीं देखने को मिलेगा, ब्लड से भी नहीं देखने को मिलेगा। बट हाँ, यदि हम बात करें हम पोलियो वायरस की, ठीक है, तो जो पोलियो होता है हमारा, ठीक है, क्या होता है, ये unhygienic condition faeco oral route की वजह से होता है, ठीक है, फीको ओरल रूट की वजह से होता है। और जो इसका वो देखने को मिलेगा हमको, आ, इसका क्या देखने को मिलेगा स्टूडेंट्स, आपको इसका जो वायरस वगैरह देखने को मिलेगा वो आपको स्टूल में देखने को मिलेगा, ठीक है, स्टूल में देखने को मिलेगा। इसीलिए हम क्या करेंगे, स्टूल का कल्चर यहाँ पे करेंगे, ठीक है। तो I hope यहाँ पे आपकी चीज़ें क्लियर हो गई होगी, ठीक है। थ्रोट वगैरह से नहीं रहते, सी एस एफ से सी एस एफ का कल्चर करेंगे, ठीक है। <coughs> ब्लड से बाकी सी बी सी अलग इन्वेस्टिगेशन के लिए यूज़ में लेके आते हैं, ठीक है। 53 नंबर के क्वेश्चन का बात कर लेते हैं, which virus is used to produce rabies vaccine, ठीक है। तो यहाँ पे पूछा गया है <coughs> सॉरी, तो यहाँ पे पूछा गया है कि which virus is used to produce rabies vaccine, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे, हम वैक्सीन का बात करेंगे, ठीक है। यहाँ पे लाइव एटेन्यूएटेड वैक्सीन और किल्ड वैक्सीन का मैं डिटेल में आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। तो यहाँ से आपके जो सी एच ओ का एग्जाम है वहाँ से आपके 1 से 2 नंबर पूरे यहाँ पे कंफर्म हो जाएंगे, ठीक है। तो बिल्कुल बताएंगे। तो सबसे पहले इसका आंसर देख लेते हैं कि which virus is used to produce rabies vaccine, ठीक है। तो इससे पहले अभी इसका आंसर तो आपको ऑटोमेटिकली देखने को मिल जाएगा। स्ट्रीट होता है क्या, लाइव एटेन्यूएटेड वैक्सीन होता है क्या, लाइव एटेन्यूएटेड वैक्सीन होता है क्या, या वाइल्ड होगा या फिक्स्ड होगा, ठीक है। तो which virus is used to produce rabies vaccine, ठीक है। तो रेबीज वैक्सीन के प्रोड्यूस करने के लिए कौन सी वैक्सीन, लाइव एटेन्यूएटेड वैक्सीन के लिए यूज़ में लेके आते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले बात करते हैं, <coughs> हम बात करेंगे स्टूडेंट वैक्सीन का। तो जैसे कि आप सभी लोगों को पता है कि जो वैक्सीन है, ठीक है, वैक्सीन जो वैक्सीन होता है वो हमें एक इम्यूनिटी प्रोवाइड करवाता है किसी भी डिसीज़ कंडीशन के अगेंस्ट, ठीक है। और पर्टिकुलर डिसीज़ कंडीशन के अगेंस्ट क्या करता है, फाइट करता है, ठीक है। तो जो वैक्सीन टर्म होता है वो कब आया था, 1885 में देखने को मिला था। और जो फर्स्ट वैक्सीन था वो किसने दिया था, एडवर्ड जेनर ने दिया था, ठीक है। जो फर्स्ट वैक्सीन का यदि मैं बात करूँ, ठीक है, फर्स्ट वैक्सीन एडवर्ड जेनर, ठीक है, एडवर्ड जेनर ने दिया था। किसका दिया था? स्मॉल पॉक्स का दिया था। आपको ये छोटे छोटे पैरामीटर्स ही याद रखना है, यही आपको एग्जाम क्रैक करने में बहुत हेल्प करेंगे, ठीक है। फर्स्ट वैक्सीन कब आया था? अठारह सौ पिचासी में आया था और किसने दिया था? एडवर्ड जेनर ने दिया था, ठीक है। और यदि बात करें टर्म, वैक्सीन टर्म किसने दिया था, तो जो वैक्सीन टर्म है वो लुइस पाश्चर ने दिया था, ठीक है। ये आपको याद रखना है, दोनों में ही कन्फ्यूजन और दोनों में ही एमसीक्यू बनने के फुल चांसेस हो सकते हैं, ठीक है। आपको यदि पूछा जाए कि आपको जो टर्म है हमारा वैक्सीन टर्म कहाँ से आया है, तो जो वैक्सीन टर्म है वो किसने किया है, तो जो वैक्सीन टर्म है वो लुइस पाश्चर ने किया है। और फर्स्ट वैक्सीन किसने दिया है, तो <coughs> एडवर्ड जेनर ने फर्स्ट वैक्सीन दिया है, ठीक है। और किसका दिया है? स्मॉल पॉक्स का दिया है, ठीक है। अब बात करेंगे टाइप ऑफ द वैक्सीन क्या क्या रहता है, ठीक है। तो सबसे पहले बात करें जो टाइप ऑफ द वैक्सीन है स्टूडेंट्स, एक तो लाइव वैक्सीन होता है और एक किल्ड वैक्सीन होता है, ठीक है। लाइव वैक्सीन होता है और एक किल्ड वैक्सीन होता है, ठीक है। आपको सुनने पे ज़्यादा फोकस करना है, ठीक है, तो इससे आपकी चीज़ें बहुत सारे क्लियर हो जाएगी, ठीक है। लाइव वैक्सीन होता है, किल्ड वैक्सीन होता है और एक टॉक्सोइड वैक्सीन होता है, जो कि मतलब बहुत नॉर्मल वैक्सीन हमको देखने को मिलते हैं, ठीक है। <coughs> आप बात अब बात करेंगे हम लाइव वैक्सीन का, ठीक है। लाइव वैक्सीन वो वैक्सीन होती है जिसमें आपको लाइव एटेन्यूएटेड होता है और ये रिपीटेडली किस पे बात करते हैं हम देखने को मिलती है कल्चर मीडिया पे, ठीक है। जो लाइव वैक्सीन होती है वो क्या होती है, कल्चर मीडिया पे डिपेंड होती है, कल्चर मीडिया पे, ठीक है। और जो किल्ड वैक्सीन होती है वो क्या करती है, हीट हीट पे एक्टिवेट होती है, ठीक है। किस पे होती है स्टूडेंट्स, हीट्स और केमिकल्स के द्वारा बनाई जाती है, ठीक है। हीट इनएक्टिवेटेड होती है और ये <coughs> कल्चर मीडिया पे होती है। तो इससे पहले भी यदि आपने पहले भी ये लाइव वैक्सीन और किल्ड वैक्सीन और टॉक्सोइड वैक्सीन पढ़ के रखा है तो आप लोगों ने एक ट्रिक्स का यहाँ पे जो फेमस ट्रिक्स है हम सभी लोगों को देखने को मिलता है वो सुन के रखा होगा, ठीक है। तो मैं पहले सबसे पहले आपको लाइव वैक्सीन के बारे में बता देता हूँ, ठीक है। बॉय लव द क्राइम, ठीक है, ठीक है, क्या है, बॉय लव द क्राइम, ठीक है। अब इसमें क्या है, मैं आपको एक एक करके बताऊंगा कि कौन सा लाइव वैक्सीन है कौन सा नहीं है, क्योंकि देखिए एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा कि all are the live vaccine except है, ठीक है, या which one is the following is the killed vaccine, ठीक है, which one is the following is the toxoid vaccine. तो यदि इस प्रकार के कोई क्वेश्चन आपको आने वाले इस सी एच ओ में देखने को मिलेंगे तो आप बिल्कुल एक्यूरेट आंसर यहाँ पे दे पाओगे, ठीक है। तो सबसे पहले बात करेंगे बॉय का, ठीक है। जो बॉय होता है हमारा बी सी जी, ठीक है, बी सी जी को हम क्या बोलते हैं, लाइव वैक्सीन बोलते हैं, ठीक है। ओ फोर क्या हो जाएगा, ओरल पोलियो आएगा, ओ पी वी, ठीक है। ओ फोर क्या हो जाएगा, ओरल पोलियो हो जाएगा, ठीक है। वाई फोर क्या हो जाएगा, येलो फीवर, ठीक है। याद रखना है, चाहे तो आप इसका नोट्स भी बना सकते हो, ठीक है। वाई फोर क्या होगा, येलो फीवर हो जाएगा, ठीक है। <coughs> इतना याद रखिएगा। वोई का हो गया B C G, O for O P V, Y for yellow fever, ठीक है। अब बात करेंगे हम लव का, ठीक है। तो लव, ठीक है, तो एल फोर हो जाएगा लाइव, ठीक है, बी फोर हो जाएगा वैक्सीन हो जाएगा, और tie love the crime, T four हो जाएगा आपका टाइफॉइड, ठीक है, टाइफॉइड हो जाएगा, ठीक है। टाइफॉइड में भी लाइव आएगा, ठीक है, ध्यान रखना है, ठीक है। उसके बाद आएगा लव द क्राइम, ठीक है। अब बात करेंगे हम किसका, क्राइम का, ठीक है। तो क्राइम के निमोनिक से हम याद रखेंगे सी आर आई एम ई, ठीक है। तो सी फोर क्या होगा आपका? चिकन पॉक्स हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा? चिकन पॉक्स हो जाएगा सी फोर। Are four क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स आपका? रूबियोला, ठीक है, याद रखना है रूबियोला होगा are four, are four rubeola आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। और आई फोर क्या देखने को मिलेगा? इन्फ्लुएंजा लाइव वैक्सीन, ठीक है, <coughs> इन्फ्लुएंजा लाइव वैक्सीन देखने को मिलेगा, ठीक है। एम फोर क्या होगा आपका? एम फोर आ जाएगा मीजल्स एंड मम्स, ठीक है, दोनों को याद रखना है। और ई फोर आ जाएगा एपिडेमिक टाइपस, ठीक है, ई फोर आ जाएगा एपिडेमिक टाइपस आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो लाइव वैक्सीन के सारी ट्रिक्स बता दिए, वो वो बॉय लव the crime करके आपको इसका मेमोनिक याद रखना है। Then आप इसको बहुत अच्छी तरीके से एग्जाम में अपेयर कर सकते हो और एग्जाम में इसके रिगार्डिंग जो भी क्वेश्चन बनेंगे आप इसको बहुत अच्छे से सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। जो लाइव वैक्सीन होती है वो मैंने बता दिया है, आपको ट्रिक याद रखना है, ठीक है, बॉय लव the crime, ठीक है, ठीक है, याद रखना बॉय लव the crime, ठीक है। <coughs> तो क्या <coughs> होगा इससे आपके कोई भी कंफ्यूजन नहीं होंगे, ठीक है, और बहुत सिंपल ट्रिक्स हैं, आपको याद हो जाएगा, ठीक है। अब बात करेंगे हम अपना स्टूडेंट्स किल्ड वैक्सीन का, ठीक है। किल्ड वैक्सीन क्या क्या है? परी चोर थी दिल्ली में, ठीक है, क्या थी? परी चोर थी दिल्ली में, ठीक है, इसको याद रखना है, ठीक है। पी फोर क्या होगा आपका? परी, ठीक है, इसको याद रखना, पी फोर परी, प-, परी से क्या होगा आपका? इंजेक्टेबल पोलियो वैक्सीन, ठीक है, जो आईपीवी होता है, ठीक है, याद रखना है, परी चोर थी दिल्ली में, इंजेक्टेबल आईपीवी होगा। फिर ठीक, फिर ए से क्या होगा आपका? Hepatitis A and hepatitis B, ठीक है, ये चीज़ें आपको याद रखना है, hepatitis A and hepatitis B, ठीक है। आर फोर क्या होगा आपका? रेबिस, ठीक है, आर फोर क्या होगा? रेबिस होगा, ठीक है। और आई फोर क्या होगा? इन्फ्लुएंजा किल्ड वैक्सीन होगा, ठीक है। वहाँ पे इन्फ्लुएंजा आपका लाइव वैक्सीन आ रहा था और यहाँ पे आपका इन्फ्लुएंजा किल्ड वैक्सीन आएगा, ठीक है। इन चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। और ये हो गया हमारा परी, परी हो गया हमारा। फिर क्या थी? चोर थी दिल्ली में, ठीक है। सी फोर क्या आएगा आपका? कोलेरा आएगा, ठीक है। थी मतलब होगा टाइफॉइड किल्ड वैक्सीन आएगा, और फिर दिल्ली में आएगा डीपीटी, ठीक है, डीपीटी, ठीक है। इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। एक था वॉइस लव the crime है, ठीक है, अच्छे से ध्यान रखना, बार बार रिपीट कर रहा हूँ क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। यदि आप सी एच ओ की तैयारी कर रहे हो तो ये एक बेस टाइप का एग्जाम होगा आपका, जिसमें आपको बेसिक चीज़ें पूछी जानी है। तो और जो वैक्सीन के रिगार्डिंग चीज़ें मैं बता रहा हूँ, ये आपका बेस बता रहा हूँ मैं आपको, जो आपको पता होना चाहिए। लाइव वैक्सीन के बताने में पता होना चाहिए कि boy love the crime, killed vaccine के लिए कि परी चोर थी दिल्ली में, ठीक है। और टॉक्सोइड, जो टॉक्सोइड वैक्सीन है वो हमारी दोनों ही वैक्सीन आती है, ठीक है। कौन कौन सी है? दोनों ही है, एक डी डी टी, ठीक है, <coughs> डिप्थीरिया टेटनस होता है और टी टी, टी टी, ठीक है, ये दोनों ही टॉक्सोइड वैक्सीन है, ठीक है। इसके रिगार्डिंग और वैक्सीन के रिगार्डिंग आप इससे बाहर किसी भी तरह का कोई भी क्वेश्चन आप सभी लोगों को देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। मैंने सारे ही क्वेश्चन यहाँ पे वैक्सीन के रिगार्डिंग यहाँ पे आप सभी लोगों को करवा दिए हैं, ठीक है। क्या करवा दिए? करवा दिए हैं, ठीक है। <coughs> वैक्सीन के रिगार्डिंग यदि और भी चीज़ें यदि पूछा जाए, ठीक है, तो फर्स्ट वैक्सीन कब डेवलप हो गया था, तो आप सभी लोगों को पता होना चाहिए कि जो फर्स्ट वैक्सीन है, जैसे, आ, जो ब-, हमारा जो मैंने अभी हाल ही में बताया, आपको किसी भी प्रकार का कोई कन्फ्यूज़न नहीं होना चाहिए, ठीक है। जो टर्म है वैक्सीन का टर्म है ना, अठारह सौ पिचासी में एडवर्ड किसने दिया था, लुइस पाश्चर ने दिया था, ठीक है। और देन अभी जो फर्स्ट वैक्सीन है अठारह सौ किसमें देखने को मिला है, जो फर्स्ट वैक्सीन आपको देखने को मिला उन्नीस सौ सेवेंटी नाइन में देखने को मिला है, फर्स्ट वैक्सीन है ना उन्नीस सौ सेवेंटी नाइन में देखने को मिला है, नाइनटीन नाइनटीन सेवेंटी नाइन में स्मॉल पॉक्स के रिगार्डिंग, ठीक है। और ये देने वाले इंसान कौन है, एडवर्ड जेनर, ठीक है। एडवर्ड जेनर नाम याद रखना है, दोनों में कन-, कोई भी किसी भी प्रकार का कन्फ्यूजन क्रिएट नहीं करना है, ठीक है। फिर, फिर उसके बाद यदि आते हैं वैक्सीन के रिगार्डिंग बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, इसलिए बता रहा हूँ कि आपको आने वाले समय में सब पता होना चाहिए, ठीक है। फिर क्या है कि आपको वन एटी एटी फाइव में आपको क्या देखने को मिला है, यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम, ठीक है। क्या देखने को मिला है, यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम, ठीक है, यूपीआई, ठीक है, जिसको क्या बोलते हैं स्टूडेंट्स, यूपीआई हम जिसको बोलते हैं, ठीक, ठीक है, क्या बोलते हैं, यूपीआई, ठीक है। क्या है, यूपीआई होता है जिसको हम बोलते हैं इन, यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम, ठीक है, यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम बोलते हैं, यूआई पी बोल सकते हैं, ठीक है, अलग अलग चीज़ों में यूपीआई बोल सकते हैं, यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम बोलते हैं, ठीक है। इसका आपको याद में रखना है, ठीक है। तो इन चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। वैक्सीन के रिगार्डिंग आगे और भी इसमें बहुत सारी डिटेल्स है, ईयर वाइज क्वेश्चन पूछे जाते हैं और मिशन इंद्रधनुष भी होता है जिसमें हम वैक्सीन के रिगार्डिंग चीज़ें को, अ, इंजेक्टेबल करते हैं, ठीक है। तो इन सब चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। तो वैक्सीन के रिगार्डिंग सारे ही क्वेश्चन आते हैं, आप सभी लोगों के यहाँ पे क्लियर हो गए होंगे, ठीक है। चलिए अब बात करेंगे हम हमारे नेक्स्ट इंपॉर्टेंट, अ, क्वेश्चन क्या रहने वाला है। The amount of the H I V viral core protein in the patient's blood is quantify by, ठीक है। तो यहाँ पे ये नए तरीका का क्वेश्चन है बट, अ, रिलेटेड ही क्वेश्चन है। एच आई वी है, वायरल कोर प्रोटीन कितना रहता है, ठीक है। तो ये बिल्कुल, अ, एक्यूरेट है, पी ट्वेंटी फोर इसका राइट आंसर हमको देखने को मिलेगा, ठीक है। एच I we regarding चीज़ें मैंने आपको कल ही बता दी थी कि एच I V virus होता है, ठीक है, क्या क्या होता है, इम्यूनो डेफिशिएंसी वायरस होता है, इम्यून को कोज करता है, ठीक है। तो इस प्रकार से चीज़ें आपको याद में रखना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा था आपसे दो हज़ार बाईस में सी एच ओ के एग्जाम में, which of the following are the auto immune disease, ठीक है। सिंपल क्वेश्चन है, ठीक है। Which of the following are the auto immune disease, ठीक है, क्या है, which, which of the following are the auto, auto immune disease, ठीक है। एलर्जीज एंड द अस्थमा, ठीक है, क्या एलर्जीज और अस्थमा एक ऑटो इम्यून डिसीज है? अस्थमा और एंड ओस्टियोआर्थराइटिस क्या एक ऑटो इम्यून डिसीज है? और type, uh, type two diabetes and the arthritis is a auto immune disease and type one and the rheumatic arthritis is a auto immune disease, ठीक है। तो आप बताइए कि इसमें से ऑटो इम्यून डिसीज कौन सा है या कौन सा नहीं है, ठीक है। Allergy and asthma is not cause the auto immune disease, ठीक है। <coughs> ये एक रेस्पिरेटरी सिस्टम का डिसीज़ होता है, ठीक है। किसी भी पर्टिकुलर एलर्जी या किसी भी पर्टिकुलर, अ, पर्सन को किसी एलर्जी सब्सटेंस से ट्रिगर होता है तब जाके उसको एलर्जी होती है और अस्थमा होता है, ठीक है। तो ये क्रोनिक सीओपीडी वगैरह ये क्रोनिक टाइप की रेस्पिरेटरी डिसीजेस कंडीशन में आती है, ठीक है। Asthma and the osteo osteoarthritis ये भी एक ऑटोइम्यून डिसीज नहीं है। Type one diabetic and the rheumatic arthritis, ठीक है, ये एक ऑटोइम्यून डिसीज है, ठीक है। इसमें क्या होता है कि ऑटोइम्यून होता है मतलब खुद की ही सेल्स को मर्डर वगैरह कर देना, खुद की ही इम्यून पावर को। ए, एक ऐसी प्रकार की डिसीज़ होती है कि जो ये वाली जो डिसीज़ होता है जिसमें क्या होता है कि बॉडी इटसेल्फ अपने ही ऑर्गन वगैरह को डिस्ट्रॉय करने लग जाती है, अपनी प्रोडक्शन अपनी सिक्रेशन वगैरह को क्या करती है, लेस करती है, जिसमें क्या है ऑटो इम्यून होता है, ठीक है। ऑटो इम्यून मतलब आ, खुद की सेल्स वगैरह को डिस्ट्रॉय कर देना, ठीक है। तो type one diabetic mellitus and the rheumatic arthritis होता है, जिसमें टाइप वन डायबिटिक आप सभी को पता है इंसुलिन वगैरह की कमी से देखने को मिलता है, ठीक है, और खुद का ही ऑटो इम्यून होता है, ठीक है। और रूमेटिक अर्थराइटिस क्या होता है जिसमें आपको देखने को मिलता है जॉइंट वगैरह में रूमेटॉइड अर्थराइटिस पेन वगैरह देखने को मिलता है, आर एच फैक्टर का हम इसमें जाँच वगैरह करते हैं, ठीक है। <coughs> तो I think आपका यहाँ से ये वाला क्वेश्चन भी क्लियर हो गया होगा, ठीक है। अब बात करेंगे स्टूडेंट्स किसका, तो हम बात करेंगे हम इसका नेक्स्ट क्वेश्चन का, द सीरम क्रिएटिनिन काइनेज, ठीक है, सी के पूछा है raise in the patient with the myocardial infarction with the first first, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत इजी क्वेश्चन है, ठीक है, यह हमेशा ही पूछा जाता है। एक तो इसका पूछा जाएगा, एक ट्रोपोनिन का पूछा जाएगा, ठीक है। मायोकार्डियल एम आई के रिगार्डिंग आपसे एक ना एक क्वेश्चन पूछा ही जाना है, ठीक है, किसी भी एग्जाम किसी भी एग्जाम में पूछा ही जाता है, तो आप इस चीज़ों को ध्यान में रखिए, ठीक है। मायोकार्डियल इन्फेक्शन क्या होता है, जिसमें आपको इस्केमिक हार्ट डिजीज़ वगैरह, जिसमें हार्ट्स के रिगार्डिंग चीज़ें होती है, ठीक है, ऑब्स्ट्रक्शन वगैरह हो जाता है, <coughs> तो जिसमें आपको देखने को मिलती है, ठीक है। इसमें अलग अलग टाइप की डिसीज कंडीशन होती है, जिसमें क्या होता है कि हमारे सेल्स वगैरह इंफ्रैक्शन हो जाता है, इंफ्रैक्शन हो जाता है हमारे कार्डियक मसल्स वगैरह का, जिससे क्या हो जाता है कि हमारे प्रॉपर ऑक्सीजनेशन वगैरह नहीं होता है और प्रॉपर पर्टिकुलर ऑर्गन वगैरह तक हमारा ऑक्सीजन नहीं पहुँच पाता है, जिससे ऑब्स्ट्रक्शन हो जाता है बीच में। तो फिर क्या हो जाता है कि मायोकार्डियल इन्फेक्शन हो जाता है, जिसकी कमी से क्या हो जाता है कि जैसे ही मायोकार्डियल इन्फेक्शन हो जाता है तो कौन सा प्रोटीन रिलीज होगा कितने घंटे में, यहाँ पर ये क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। तो थ्री टू सिक्स आवर में आपका क्या हो जाता है, यहाँ पे क्रिएटिन काइनेज हो जाता है, ठीक है। ये तो थ्री टू सिक्स आवर में होता है, बट इससे भी पहले एक जो हमारा मायोकार्डियल इन्फेक्शन यदि आपको किसी भी पर्सन को हुआ है, ठीक है, तो इससे पहले एक और होता है ट्रोपोनिन आई करके होता है। जो ट्रोपोनिन आई होता है, जो फर्स्ट एलिवेटेड सीरम प्रोटीन होता है, जो फर्स्ट एलिवेटेड सीरम प्रोटीन होता है in the myocardial infarction disease में, जो कि फर्स्ट टाइम एलिवेटेड होता है, वो टू से फोर आवर पे ही क्या हो जाता है, एलिवेटेड हो जाता है, और जिसको हम ट्रोपोनिन आई का देखने को करते हैं, ठीक है। उसमें <coughs> अमाउंट होता है, हाई सेंसिटिविटी होता है, लो सेंसिटिविटी होता है, तो अलग अलग थ्री टाइप्स के ट्रोपोनिन वगैरह भी हमको देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो कभी-कभी क्वेश्चन ऐसा ना आके इस प्रकार का भी आएगा, तो आपको वो बताना है कि फर्स्ट में कौन सा प्रोटीन रिलीज होता है, तो आपको बताना है ट्रोपोनिन, ठीक है। यहाँ पे ओनली आपको हवर्स का पूछा था, इसलिए आपको हवर्स में आपको ये आंसर देना है, ठीक है।
दोनों ही रिलीज़ होते हैं, बट सबसे पहले आपका ट्रोपोनिन आई होता है, फिर काइनेज होता है, फिर और भी अदर एंजाइम्स यहाँ पे रिलीज़ होते हैं, ठीक है। तो इन चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। N P H C H E is a program which take care of group, ठीक है। तो यहाँ पे सिंपल सा प्रोग्राम में है एन पी एच ने नेशनल हेल्थ फॉर, ठीक है, क्या लिखा है, national health for care elderly, ठीक है, यहाँ पे ये क्वेश्चन है, ठीक है। तो इसका फुल फॉर्म का भी कभी पूछा जाता है तो इसका फुल फॉर्म लिखना है नेशनल प्रोग्राम फॉर हेल्थ, ठीक है, national programme for health care elderly, ठीक है, ये क्वेश्चन पूछा जाता है। और ये कब लॉन्च हुआ है स्टूडेंट, 2010 में, ठीक है। इसका याद रखना है कि ये 2010 में यहाँ पे लॉन्च हुआ है, ठीक है, एक प्रोग्राम है जिसमें क्या हम एल्डरली पर्सन को क्या करते हैं यहाँ पे ट्रीटमेंट करते हैं, ठीक है। इन चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। चलिए क्या क्या है इस प्रोग्राम में, क्या करते हैं जे जीडियाट्रिक, ठीक है। I think सभी को पता है, जैसे मैंने प्रोग्राम का फुल फॉर्म बता दिया तो आप इससे एक आइडिया लगा सकते हो कि हाँ प्रोग्राम के रिगार्डिंग क्वेश्चन आते हैं। जैसे मैंने कल भी प्रोग्राम के रिगार्डिंग क्लासेस ली थी तो हाँ प्रोग्राम के रिगार्डिंग आपको डायरेक्ट क्वेश्चन ना भी मिले बट इस प्रकार से क्वेश्चन मिल सकते हैं कि which programme इस किससे को रिलेटेड होता है, ठीक है। जैसे जीडियाट्रिक का बताया मैंने, तो जीडियाट्रिक में हम क्या करते हैं ओल्डरली पर्सन को रखते हैं, जिसमें क्या होता है उनका प्रॉपर केयर वगैरह और प्रोबेबिलिटी केयर और थेरेपेटिक केयर वगैरह पेशेंट को प्रोवाइड करवाई जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे जो क्वेश्चन बन रहा है एडोलेसेंट के लिए नहीं करते हैं, चिल्ड्रंस के लिए नहीं करते हैं, जीडियाटिक, हाँ बिल्कुल राइट आंसर है कि हम जीडियाटिक पर्सन है उसके लिए ये प्रोग्राम लॉन्च किया था और ये प्रोग्राम 2010 में लॉन्च किया था। ईयर से भी पूछे तो आपको याद में रखना है, ठीक है। तो यहाँ से आपके क्वेश्चन समझ में आ रहे होंगे कि हाँ भाई किस प्रकार से क्वेश्चंस आते हैं और कैसे क्वेश्चंस नहीं आते। यदि इस प्रकार से क्वेश्चन आएंगे तो आप इसको अच्छे से सोल्व कर लेंगे, ठीक है। 58 नंबर के क्वेश्चन का बात कर लेते हैं। An initiative for the zero preventive maternal and the newborn death is called as, ठीक है। तो यहाँ पे क्या पूछा गया है कि ये भी एक प्रोग्राम के रिगार्डिंग ही चीज़ें हैं जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से चलाई जाती है, ठीक है। An initiative for the zero prevent preventable maternal and the newborn deaths is called as, ठीक है। तो यहाँ पे जो सुमन प्रोग्राम है, ठीक है, जो सुमन प्रोग्राम है उसका इनिशिएटिव क्या है कि सबसे पहले क्या करना है, zero preventable maternal and the newborn, जो भी मदर्स और बच्चे की जो डेथ होती है हमारे उसमें, तो उसको जीरो लेवल पे लेके आना है। तो वो कौन से प्रोग्राम का पर्पस है, ठीक है। देखो फंक्शन और पर्पस यहाँ पे पूछ लिया। कल भी मैंने आपको बताया था कि भाई प्रोग्राम के रिगार्डिंग आपसे फंक्शन, पर्पस और किस लिए उसको बनाया गया है और किस क्या क्या अचीवमेंट करना है। अब यहाँ पे जो सुमन प्रोग्राम है, ठीक है, उसका अचीवमेंट क्या है कि भाई हमें जीरो लेवल पे हमारे मैटरनल और न्यूबॉर्न केयर को लेके आना है, ठीक है। तो यहाँ पे जो सुमन प्रोग्राम है इसका यहाँ पे राइट आंसर जाएगा कि इस प्रोग्राम के रिगार्डिंग भारत सरकार जो चाहती है कि हाँ ये प्रोग्राम चलाने से हमारा जो मैटरनल और जो न्यूबॉर्न केयर है उसका जो डेथ का रेशियो है वो जीरो हो जाना चाहिए, ठीक है। तो इस प्रकार से आपके प्रोग्राम के रिगार्डिंग क्वेश्चन स्टूडेंट्स बन सकते हैं आने वाले एग्जाम में, ठीक है।
R N T C P जैसा मैंने बताया, तो देखिए निक्षय होता है, एक सुमन होता है, मुस्कान होता है, ये है, ठीक है। तो निक्षय होता है टीबी वगैरह के लिए, निश, एक निक्षय होता है, एक निश्चय होता है, ठीक है। ये निक्षय होता है जो टीबी पेशेंट के लिए यूज़ में किया जाता है, और एक निश्चय होता है जो कि हम प्रेगनेंसी टेस्ट के लिए करते हैं। दोनों का अलग अलग पर्पस है। इसमें आपको आईडी वगैरह बनेगी, ठीक है। आईडी किस में बनती है, टीबी वाले में बनती है, आपकी आईडी बनेगी, जिससे आपके अगर ट्रैकिंग हो जाएगी कौन कौन सा मेडिसिन चलता है, आइसोनियाजिड वगैरह, रिफाम्पिसिन वगैरह, ये वैक्सीन और जो मेडिसिन के पर्टिकुलर कितना ट्रीटमेंट हुआ है, वो सब चीज़ें आप जैसे ही आपका आईडी बताओगे तो आपकी सारी चीज़ें वहाँ पे <coughs> ट्रैक हो जाती है, ठीक है। और ये आर एन टी सी होता है रिवाइज नेशनल ट्यूबरकुलोसिस कंट्रोल पर, दोनों ही सेम है, ठीक है। एक ये 1993 में आया, ठीक है, 1993 में revise national tuberculosis control programme आया, जो निक्षय ही अभी आया है। और जो social barometer of the health किससे बोला जाता है, टीबी को बोला जाता है, ये भी आपको ध्यान में रखना, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें बता रहा हूँ, कहीं भी नहीं बताएगा, कोई नहीं बताएगा इस प्रकार की चीज़ें आप सभी लोगों के लिए, क्योंकि यदि आप एक एग्ज़ाम की तैयारी करते हो ना, तो हमको पता है कि रिसेंटली जब आपको जो चीज़ें बताई जा रही है एक स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही बेनिफिट साबित होती है, आने वाले एग्जाम में आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी इससे, ठीक है। यदि आपने क्लासेस को अच्छे से लिया है, नोट्स अच्छे से बनाए हैं, तो definitely you will be crack the C H O exam, ठीक है। तो यहाँ पे हो गया निक्षय हो गया, निश्चय हो गया, ये इन चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है। ये छोटे छोटे टर्म से ही आपको क्या है कि सिलेक्शन की ओर लेके जाएंगे, ठीक है। तो चलिए अब बात करते हैं 59 number, low weight for the height is known as the and usually indicate recent and the severe weight loss, ठीक है। तो भाई यहाँ पे पूछा गया है कि लो वेट फॉर हाइट, ठीक है, नोन एज, ठीक है, and usually indicate recent severe weight loss, ठीक है। तो यहाँ पे फिलिंग the blanks के रिगार्डिंग है, बट क्वेश्चन बहुत ईजी है। यहाँ पे पूछा है कि low low birth weight for height की वजह से है, ठीक है, तो इसको वास्टिंग होगा, ठीक है, ये होगा वास्टिंग होगा, ठीक है, अंडर अंडर वेट नहीं होगा क्योंकि लो वेट है फॉर हाइट के लिए हमें पूछा है, ठीक है। अलग अलग टाइप से होता है, लो बर्थ वेट होता है, ठीक है, तो ये low weight birth for height के लिए होता है तो वास्टिंग होगा, ठीक है। अब क्या होगा, वास्टिंग होगा, ठीक है, इसका आंसर हमको ध्यान रखना है। अंडर वेट नहीं होगा, पीएम नहीं होगा, प्रोटीन प्रोटीन एनर्जी माल न्यूट्रिशन होता है जिसमें वेट बहुत ज़्यादा ही हो जाता है, जिसमें दो टाइप से होता है, एक क्वाशियोरकर का देखने को मिलता है, एक मरासमस देखने को मिलता है, आप सभी लोगों को पता होना चाहिए, ठीक है। क्वाशियोरकर किसकी वजह से होता है, पता होना चाहिए ना, प्रोटीन की वजह से होता है। मरासमस किसकी वजह से होता है, कैलोरी की वजह से होता है। ये क्वेश्चन हमेशा ही आता है, ठीक है। क्वाशियोरकर किसकी वजह से होता है, मरासमस किसकी वजह से होता है, ठीक है। तो आपको यदि इन सब चीज़ों के कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से पता होंगे तो आप एग्जाम में ऑप्शन अपने नॉलेज के बिहाफ पे आप ऑप्शन को क्या कर सकते हो, एलिमिनेट कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ से इस प्रकार से ऑप्शन को भी एलिमिनेट कर दोगे तो आपका ये सब एलिमिनेट हो जाएगा और लास्ट में आपका बेस्टिंग बचेगा, ठीक है। चलिए 60 नंबर के क्वेश्चन का बात कर लेते हैं कि 60 नंबर के क्वेश्चन क्या पूछना चाह रहा है आपसे। हाँ, the Fill in the blanks is an the health health facility where the children with the severe acute malnutrition S A M are the managed, ठीक है। तो यहाँ पे पूछा गया है students the is the health facility, भाई कौन सी हेल्थ फैसिलिटी है जहाँ पे एक सीवियर एक्यूट माल न्यूट्रिशन के बच्चे को हम मैनेज कर सकते हैं, ठीक है। तो फीडिंग सेंटर पे डेफिनेटली नहीं, फीडिंग से आप एक सीवियर मालनरिश्ड बच्चे को कभी भी मैनेज नहीं कर पाओगे, तो यहाँ आप इसे एलिमिनेट हो गया हमारा। आंगनबाड़ी में बिल्कुल नहीं होता, आंगनबाड़ी में एडोलेसेंट वगैरह और नर्सिंग मदर्स को ज़्यादा से ज़्यादा और एडोलेसेंट फीमेल गर्ल्स को यूज़ में लेके आते हैं, ठीक है। न्यूट्रिशन रिहेबिलिटी सेंटर एन आर सी, यहाँ पे हाँ बिल्कुल, यदि malnourished severe acute malnourished person है, ठीक है, हर हर सी एच सी और पी एच सी पे एन आर सी होता है, ठीक है, जहाँ पे बच्चों का डेली और वीकली और पर डे यहाँ पे क्या होता था वेट वगैरह न्यूट्रिशन स्टेटस का पता लगाया जाता है, ठीक है। रूरल हॉस्पिटल, तो रूरल हॉस्पिटल में भी नहीं होता, ठीक है। पर सबसे पहले बेस्ट है कि यदि आपके पास सीवियर एक्यूट माल माल न्यूट्रिशन वाला या माल नरिश्ड एक बच्चा आता है तो हम उसको एनआरसी पे उसको क्या कर सकते हैं, मैनेज कर सकते हैं ना, उसका फर्दर हम क्या कर सकते हैं, उसका न्यूट्रिशनल स्टेटस को इम्प्रूव कर सकते हैं, डाइट प्लान कर सकते हैं और according to height and health की वजह से, वेट की वजह से हम उसको पर्टिकुलर डाइट प्रोवाइड करवा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से आपकी ये वाली चीज़ें क्लियर हो गई, ठीक है। तो ये क्वेश्चन जो बना है ना, ये न्यूट्रिशन के रिगार्डिंग क्वेश्चन बना है, ठीक है। इतना इंपॉर्टेंट और इतना बिल्कुल इजी तरीके से बता रहा हूँ कि क्वेश्चन ज़्यादा टफ नहीं आते हैं, बेसिक नॉलेज आप लोगों की टटोले जाते हैं एग्जामिनर के थ्रू कि आप यदि आप सी एच ओ की कुर्सी पे बैठ गए सब सेंटर पे, ठीक है, कहाँ पे सब सेंटर पे बैठ गए, कितनी पॉपुलेशन पे बैठ गए भाई, तीन हज़ार से पाँच हज़ार की पॉपुलेशन पे बैठ गए, तो then आप वो पॉपुलेशन को कैसे कवर अप करोगे, ठीक है। तो वो आपसे माइंडसेट पूछा जाएगा कि किस प्रकार का आपका माइंडसेट होगा, क्योंकि एक जो पॉपुलेशन होती है वो किसी भी प्रकार से आ जाती है आपके पास। यदि आप सब सेंटर पे बैठे हो that means कि आप वहाँ पे एक डॉक्टर की, की पद की तरह पे बैठे हो, ठीक है। तो वहाँ पे जब आपके पास इस प्रकार के पेशेंट्स आएंगे तो आपको एक थेराप्यूटिक आंसर देना, बिल्कुल गवार वाला आंसर नहीं देना है कि नहीं हमसे नहीं हो रहा आप C S C P S C जाओ, बिल्कुल नहीं। यदि आपको प्रॉपर नॉलेज होगा तो आप हैंडल कर सकते हो, ठीक है। और यदि नहीं होगा तो फिर आप क्या करोगे, रेफर ही कर सकते हो, ठीक है। तो इस प्रकार का सी एच ओ बनने से अच्छा है कि सी एच ओ नहीं बनो तो ही अच्छा है, ठीक है। आपको खुद को मैनेज करना आना चाहिए, ठीक है। लेवल ऑफ द नॉलेज बढ़ाओगे तो आप लोगों का अच्छा होगा, फिर आप लोगों के क्या है कि आसपास जो भी चीज़ें होगी बहुत ईजी हो जाएगी, क्योंकि बहुत सारे सी एच ओज को क्या है कि प्रॉब्लम भी होता है, ठीक है। बट यदि आपका बिहेवियर अच्छा होगा, आपके पास नॉलेज अच्छा होगा तो आपको प्रॉब्लम नहीं होगा फील्ड में, ठीक है। तो इन चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। और C S C P S C का पॉपुलेशन भी आप लोगों को पता होना चाहिए, ठीक है। अभी जो यदि बात आ गया है तो मैं बता ही देता हूँ कि है ना, देखिए सब सेंटर का जो पॉपुलेशन होता है वो दो, दो तरीके से डिपेंड करता है, ठीक है। <coughs> सबसे ग्रूट लेवल, ठीक है। कभी-कभी एग्जाम में देखें क्वेश्चन पूछा जाता है कि which one of the following is a ground level health care facility in India, ठीक है। तो यदि पूछा जाता है तो आपको बताना सब सेंटर, ठीक है। सब सेंटर क्यों है, क्योंकि सबसे बिलो, सबसे पहले क्या आ जाएगा, देखो डी एच आएगा, ठीक है। डीएच से फिर क्या आएगा, सीएचसी होती है, सीएससी से क्या होती है स्टूडेंट्स, पीएससी होती है, और फिर पीएससी से क्या होता है हमारा सब सेंटर होता है, ठीक है। सब सेंटर के बाद आता है, फिर इसके बाद हेल्थ केयर फैसिलिटी का कोई भी ऐसा पार्ट्स नहीं होता है इन द रूरल एरिया में जो आपको फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करवा सकते हैं, ठीक है। तो सब सबसे रूट लेवल का हमारा सब सेंटर होता है, और जब से हाईएस्ट लेवल का हमारे यदि स्टेट लेवल की बात करें तो आपका डीएच वगैरह होता है, ठीक है। तो इन चीज़ों को ध्यान में रखना है। अब बात करेंगे आप सब सेंटर की पॉपुलेशन के बारे में, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, आने वाले एग्जाम में जरूर देखने को मिलेगी। सब सेंटर का जो पॉपुलेशन होता है वो डिपेंड करता है कि आपका जो सब सेंटर है वो किस एरिया में लगता है, ठीक है। एरिया में लगता है that means कि आपका हिली एरिया में लगता है या ट्राइबल एरिया में लगता है या प्लेन एरिया में लगता है, ठीक है। यदि हिली एरिया में होगा तो इसका पॉपुलेशन स्टूडेंट्स कम होगा, ठीक है। पॉपुलेशन कितना होगा, पॉपुलेशन आपका 2000 से लेके तो 3000 तक ही पॉपुलेशन आपको देखने को मिलेगा, ज़्यादा पॉपुलेशन नहीं देखने को मिलेगा। और वही बात करें यदि प्लेन एरिया में सारी फैसिलिटीज़ वगैरह है, ठीक है, ट्रैवलिंग वगैरह है, ट्रांसपोर्टिंग वगैरह है, तो वहाँ पर आपको 4000 से 5000 की पॉपुलेशन तक देखने को मिल सकता है, ठीक है। कभी कभी किसी किसी एरिया में 6000 की पॉपुलेशन भी देखने को मिलती है। ऑफ फील्ड की बात कर रहा हूँ, ऑफ थ्योरी की बात कर रहा हूँ, बहुत सारे ऐसे सब सेंटर होते हैं जहाँ पर देखने को मिलता है। बट यदि थ्योरेटिकल बात करूँ तो आपको पाँच हज़ार, तीन हज़ार से लेके तो पाँच हज़ार की पॉपुलेशन को आपको याद में रखना है, ठीक है। इतना पॉपुलेशन आप सभी लोगों के लिए रहता है, सब सेंटर पे रहता है, ठीक है। अब बात करेंगे हम पीएचसी का, ठीक है। पीएचसी क्या होता है, प्राइमरी हेल्थ सेंटर, ठीक है। पीएचसी क्या होता है, प्राइमरी हेल्थ सेंटर होता है। पीएचसी के अंदर में कितने सब सेंटर आते हैं, फोर टू सिक्स, ठीक है। ये चीज़ें को ध्यान में रखना है, ठीक है। एक एवरेज बिल्कुल याद नहीं रखना है, इस तरीके से याद रखना है फोर टू सिक्स। फिर एमसीक्यू आपसे क्या पूछता है उसके अकॉर्डिंग आपको आंसर में देना है, ठीक है। फोर टू सिक्स आपके सब सेंटर आते हैं, जिसमें क्या होता है, देखें पीएचसी जो होता है ना, पीएचसी में जो पॉपुलेशन पूछी जाती है तीस हज़ार से लेके, ठीक है, बीस हज़ार से लेके कभी कभी जैसे इसमें भी आपको हिली एरिया और एक ट्राइबल एरिया का यहाँ पे पूछा जाता है, ठीक है। हिली एरिया का होता है, ट्राइबल एरिया का होता है, तो इन सब चीज़ों को आपको ध्यान में रखना होता है, ठीक है। <coughs> बीस हज़ार से तीस हज़ार का पॉपुलेशन तक होता है, ठीक है। वो किसी किसी एरिया में बीस हज़ार से तीस हज़ार की पॉपुलेशन से भी ज़्यादा वक्त तक भी देखने को आपको मिल सकती है, ठीक है। हिली एरिया में बीस हज़ार से तीस हज़ार की पॉपुलेशन होती है, फिर तीस हज़ार से पचास हज़ार की पॉपुलेशन आपको किस में देखने को मिल सकती है, प्लेन एरिया में भी देखने को मिल सकती है, क्योंकि ठीक है। और आ, हो गया हमारा एक पीएचसी में four to six sub centre को स, ए, के अंडर में आते हैं, ठीक है। अब बात करेंगे हमारा सीएचसी का। सीएचसी क्या होगा, कम्युनिटी हेल्थ सेंटर, ठीक है। कम्युनिटी हेल्थ सेंटर यहाँ पे क्या होता है स्टूडेंट्स, ये होता है हमारे अस्सी हज़ार से लेके तो एक लाख बीस हज़ार की पॉपुलेशन के अंडर में होता है। ये हमारे प्लेन एरिया की पॉपुलेशन है और अस्सी हज़ार जो पॉपुलेशन है वो हमारे ट्राइबल एरिया और हिल एरिया की पॉपुलेशन के अंडर में आती है, ठीक है। और भाई इसमें क्या होता है, इसमें भी four to six P S C C S C देखने को मिलती है, ठीक है, इंक्लूडेड रहती है, ठीक है। क्या रहती है, इंक्लूडेड रहती है फोर टू सिक्स। यदि आप बीस हज़ार से भी काउंट लगाओगे तो आपको आराम से बीस वन टू एक लाख बीस हज़ार में आपको चार पी एस सी कवर हो जाती है, ठीक है। इतनी पॉपुलेशन को ये कवर करके रखता है, ठीक है। एक विलेज होता है, ठीक है, विलेज लेवल पर होता है, ठीक है। इन चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। और जो एक सी एस सी होता है वो कितने हंड्रेड, हंड्रेड विलेजेस से मिलकर बनता है, इन चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। सी एस सी कितने विलेजेस से मिलता है, सी एस सी जहाँ पे स्टेब्लिश होता है वो हंड्रेड विलेजेस से यहाँ पे देखने को मिलता है, ठीक है। और कभी-कभी स्टाफिंग पैटर्न पूछा जाता है तो सात से छः से सात स्टाफ नर्स यहाँ पे सी एस सी पे आपको प्रेजेंट होना चाहिए। इसको आप बोलते हैं फर्स्ट रेफरल यूनिट भी, ठीक है, एफ आर यू होता है, ठीक है। यदि आपके पी एस सी और आपके सब सेंटर पे किसी भी प्रकार का कोई भी हैपनिंग होता है तो यदि, यदि आप as a C H O working कर रहे हो तो आपको सबसे पहले क्या है सी एस सी पे रेफ़र करना है, then C S C पे आप रेफ़र कर सकते हो, ठीक है। तो इन चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है। एडिशनल पैरामीटर्स है, बट एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो स्टूडेंट्स आप सभी लोगों के लिए बहुत ही कारगर साबित हो सकता है, ठीक है। चलिए, यदि आया था क्वेश्चन दिमाग में आया था तो हमने बता दिया, ठीक है। यहाँ पे आप लोगों के मैं नंबर ऑफ क्वेश्चन पे ज़्यादा फोकस नहीं करता हूँ। आप सभी लोगों को पता है कि Medicolozy Nursing Services आप लोगों के लिए नंबर ऑफ द क्वेश्चन करवा दिया, इसका मतलब नहीं है। What is the important for you at the right time, ठीक है, वो मैं आपको लोगों को डिस्कस करवाता हूँ कि एग्ज़ाम में आपके लिए क्या आ सकता है क्या नहीं आ सकता है, ठीक है। अदर मेरे को नंबर ऑफ क्वेश्चन इतने करवा दिया है मैंने, आज एक दिन में मैंने इतने क्वेश्चन करवा दिए, वो मेरा टारगेट नहीं है, ठीक है। मेरा टारगेट ये है कि जो चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ वो मैं चीज़ आपको ऐसी बताऊँगी जो आपको सीधे ही आपके एग्ज़ाम में आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। तो Medicolozy Nursing Services आप सभी लोगों के लिए नंबर ऑफ क्वेश्चन पर कभी भी रेफर नहीं करता। बहुत सारे बच्चे बोलते हैं कि सर आप प्लीज़ क्वेश्चन करवाइए, क्वेश्चन करवाइए। यदि मैं क्वेश्चन करवाने बैठूंगा ना तो एक, एक ही क्लास में मैं आपसे एक या दो क्वेश्चन करवाऊंगा, बाकी सारी एडिशनल पैरामीटर्स और आ, लिख लिख के ही बता दूंगा, ठीक है। बट यहाँ पे मैं आपको एडिशनल पैरामीटर के साथ साथ चीज़ें को बहुत अच्छे से बताता हूँ, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे सिक्स सिक्सटी नंबर का क्वेश्चन यहाँ पे हो गया, ठीक है। अब हम इसके रिगार्डिंग जो भी डिटेल्स हो गया और नेक्स्ट क्लास में कवर अप करेंगे, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे है क्या कि आधी एक घंटे का जो क्लासेस होता है वो आपके गोल्डन टाइम निकाल के आप सभी लोगों के लिए मैं लेके आता हूँ, ठीक है। क्योंकि हमें ड्यूटी जाना होता है तो उसी प्रकार से हमारे टाइम को भी मैनेज करना होता है, ठीक है। तो बिल्कुल ही आज यदि आपको आज का क्लास समझ में आया हो तो बिल्कुल चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करके जाइएगा और अपने फ्रेंड सर्कल में क्लासेस को ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लासेस रहने वाला है। हमारा जो टारगेट है हमारा यही है कि जैसे आपको एम पी एन एच एम में हेल्प मिला है एग्ज़ाम में, वैसे ही आपको M P N H M C H O में मिले, ठीक है। तो क्लासेस को ज़्यादा से ज़्यादा फॉरवर्ड कर दीजिएगा, सभी बच्चों को क्लासेस का लाभ मिलना चाहिए, ठीक है। यदि आप पहली बार चैनल पे हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। एक नर्सिंग ऑफिसर बनने के लिए आपके लिए Medicolozy Nursing Services का चैनल सफिशिएंट है, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ, नेक्स्ट क्लास आपको कल हो जाएगा, ठीक है। डेली क्लासेस होगा, अब आपका डेली ही क्लासेस होगा, कहीं भी ब्रेक नहीं होगा, आपको डेली ही क्लासेस मिलेगा यूट्यूब चैनल पे, तो बिल्कुल बने रहिए।
किसी को क्वेश्चन पेपर चाहिए तो बिल्कुल Medicolozy Nursing Services से क्वेश्चन पेपर भी ले सकता है। तो thank you so much guys, और अपना स्टडी बनाए रखना है, स्टडी में जरा भी ब्रेक नहीं करना है, ठीक है। आप सभी लोगों को पता है कि जिस स्टेज पे आप लोग हो आपको क्या है कि एक गवर्नमेंट जॉब तो चाहिए ही चाहिए, ठीक है। तो बिल्कुल लग जाइए, टाइम वेस्ट नहीं करिएगा, ठीक है। Thank you so much guys, keep watching us, keep supporting us. हम मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में।